तो मेरे प्यारे दोस्तों मेरे प्यारे साथियों बढ़ रहें आगे और अगले प्रॉब्म के उपर डिस्टिस करना शुरू करते हैं लेकिन इटेम्ट बले आप ले लिजे देन डिस्कासन में पारिस्पेट किये यह बार बार मैं बोलूगा आपको तो प्रॉब्म यह जो ह संसे कईसारे चार्ज पारिकल मेरे अटमोसफेर को एंडिसर्म करता है बट हमारे मैंगेनिन फिल्ड हो हमारे और यो चार्ज पारिकल से प्रॉटेट भी करती है। ली तो उसी तरह से यह उसी के उपर प्रॉलम है यहां पर तो कहा गया किया कोस्मिक रे एक्सप्रिमेंट का एक तरह से बात करते हैं अब कहा गया कि एक उलेक्ट्रों है जी और एक प्रोटॉन है आपके पास राइट, इलेक्ट्रोन की काइनेटिक इनरजी 10 Kb, प्रोटोन की काइनेटिक इनरजी आपकी दे रख्या है 100 Kb, पहला कोशन का आगए, कौन सा फास्ट है, इलेक्ट्रोन फास्ट है या प्रोटोन फास्ट है, और बेस से बात हम लोग काइनेटिक इनरजी हाप Mb² से किवल नहीं है, यह non-relativistic particle के लिए है non-relativistic particle के लिए है, मैं आपको बता दू, non-relativistic particles are those particles which has the speed very very less as compared to speed of light लेकिन यदि मालो कि आपकी speed किसी particle की c by 2 हो जाए, तो kinetic energy half mb square भूल करके भी नहीं लगाना है, हम लोग उस केस में फिर relativistic concept को लगा करके हम लोग वहां पे energy निकालते हैं, energy की बात करते हैं, तो उसके प्रवे बात नहीं करने जा रहा है, हाना कि मैं बता सकता हूँ, बता दूँगा, वही मैं इसके बात बताई दूँगा, साथ ही साथ, बट यहान में रखने वाली बात यहां पर यह है, कि काइनेटिक नरजी बता है, तो बता ही यहां पर काइनेटिक नरजी यह आगे, यह काइनेटिक नरजी आगे, यहां पर यहां पर मास आप धे रखा है, वहां पर प्लेस कीजए, गरद वैल्य मास की वैल्यOOOO यहां पर प्लेस कीजए यह वाली, and गरद वैल्य अपर इस श्पीड उप इल्लेक्रोन एक तरह से आ गईी, टू अधर लेकर जाईए, अगे अंडर रूट आप 2 इन्टू 1.60 इन्टू 10 समाइस 15 समझे बात कर टेंसा 4 इन्टू 10 समाइस 19 इन्टू 10 समाइस 15 1.602 इधर चला जिया इससे स्पीड आप इलेक्ट्रोन आगे इसको आप खुद भी कर सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं इसमें राइट तो इसको आपके ओपर छोड़ दिया हूं यह खुद करना है मैं इसका डारेक्टली स्पीड की वैल्यू आपको बता देता हूं जो की आप खुद कर लेना मैं कर रहा हूं वैज। कैलकुषन आप खुद कीजिए इससे स्पीड आप इलेक्ट्रोन आगया इन दस्मिलर वे यहां पर इसपीड आप प्रोट्रोन निकाल लेंगे अब क्या होगा प्रोट्रोन की 100 केवी है तो यहां पर 10 की जग़गा पर 100 आजाएगा यह 100 हो जाएगा यह 100 हो गया तो यह 105 हो जाएगा वन इलेक्ट्रोन बट वही डालेंगे बट अब मास अब प्रोट्रोन प्लेस करेंगे जो की देरखा है प्रॉलम में यहां पर 1.67 इंटो 1027 केजिए उससे स्पीड प्रोट्रोन की भी आ जाएगी उसको कैलकुरेट करके आप बता देंग बट एक बात आ रहे हैं यहां पर यदि स्पीड का रेशियो आप निकालना चाहते हैं तो बिना कैलकुरेशन करें भी इतना ज्यादा कैलकुरेशन की जरुप नहीं है कि पुरी स्पीड निकालें प्रोट्रोन की जो आपकी स्पीड आएगी कितनी आएगी बताइए 2 तेंस अब 5 इंटो 1.60 इंटो टेंस माइस 19 डिवाइड़ बाइ 1.67 इंटो टेंस माइनस 27 kg अब बिना पुरा कैल्पुलेट कर दिए सिधर रेश्यो ले लिजे क्यों कई फेक्टर तो अपने आप पूरा कैल्पुलेट कीजिए आप स्मार्टली काम करना है पूरा यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह 1.60 इंटो टेंस माइस 19 टेंस फूरा टू इधर गया मास अप्रोट्रॉन लिए प्रोट्रोन बाली बात हो गई क्योंकि इसके 100 के भी है तो टेंस फाइब इलेक्ट्रोन बोल्ट होगा तो यह रह गया बात को और इससे आप कर लिए एक बात और बहुत है अब चाहें तो यह एक्ट्रोन बोल्ट को कनवर्ट नहीं कीजिए जूल में वह भी मैं आपको ब चाहें पर जाएगा ऊंस माइस 31 बहुत सारी बात हैं जब कुछ रेश्यो आएगा तो उसी बेसिसफ परेंगे की स्पीड इलेक्ट्रोन की जादा है पूरी स्पाइट्रोन की ज्यूरूर्ट नहीं है और भी स्मार्ट ली काम करना है आपको तो मैं वह भी आपको बताता हम लोग क्या कर सकते हैं, इस unit को electron volt को electron volt मेराने देते हैं, अब एक तो यह तरीका होगा जिसके तरू मैंने बताया आपको, अब मैं इसको हटा देता हूँ, अब मैं एक और तरीका बताता हूँ, जिसमें calculation कम होगा आपका, अब देखें आपे, इसको आप ऐसा कीजिये, कि मैं कर नहीं करता, कि इसको मैं कर नहीं कर रहा है, काइने इंट इड़ टेन किलो इलेक्टरों बोल्ट है, तो किलो इलेक्टरों बोल्ट रहने दीजिये, इट विल बे इक्वल टू, हाफ मास हो गया 9.11 इंटो 10 समाइस 31 kg इंटो VE स्क्वाइब यहां से VE के वैलू कितनी आ जाएगी रूट अबर 2 इंटो 10 किलो एलेक्रान मोल दिवाइड़ बाइ 9.11 इंटो 10 समाइस 31 kg इंदस्मिलर वे प्रोटॉन का निकाला है तो प्रोटॉन के लिए क्या है कारेट इंटो 100 के भी है इसको आप लिख दीजिए 100 के भी यह रहने दीजिए एकल टू हाफ मास अब प्रोटॉन इंटो वी पी स्क्वेर और वी पी के वज़िए क्या हो जाएगी बताए यह रूट अब टू इंटो 100 के भी डिवाइड़ बाइ मास अब प्रोटॉन इस हो मज़ यह लिख दीजिए यहाँ पे 1.67 इंटो 10 समाइस 27 के जी अब दोनों का रेशियो ले लिजिए अब जब रेशियो लेंगे तो एक चोरी यह भी के भी है यह भी के भी है अपने आप खत्म हो जाएगा तो वी बाइब वी पी विल बी एक पॉल टू रेशियो लेने के बाद ध्यान दिजिए 2 इंटो 10 के भी रेशियो लेंगे तो यह उपर चला जाएगा अंडर रूट में आने के बाद जो कि आप खुद बेसिक मैस से यह दो करी सकते हैं यह से कोई बड़ी बात नहीं है डिवाइड़ बाइट टू इंटो 100 के भी अब यह के भी के भी तो खतम हो गया न क्योंकि दोनों तो सेम य स्पीड आप जाएगा और इस छे चोब बैसिश पर आप यह– पिर रहा घया कुल बात है कि कि इस само कि स्पीड जादा होगी तो इस तरीके साफ आप समार्ट्री काम कर सकते हैं, मैंने पीछे इनी बता आप से पूरा आप पुरन करना चाहिए तो उससे भी कर सकते हो और नहीं तो आप ऐसे भी कर लो, कोई दिक्कत की बात है नहीं, जितना आप इंस कर सकते हैं। में बेटर रहे एक बात यह हो गई अब बात यह कि यह जो हम पेस्कोर के कॉंसेट मैं कई बार बोल चुका हूँ यह केवल और केवल तभी अप्लिकेवल है जब स्पीड पार्टिकल की सी से काफी काफी करनें, otherwise सी के रेंज में होगी, तो हम लोग कैसे काम करते हैं, यह आपके स्कोप में अभी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं, यह जो हम लोग काम करते हैं, वो actually क्या है, काइनेटिक इनर्जी हम लोग काम करते हैं, जब भी कोई body के पास एक्स्टा इनर्जी आ जाए, रिस्ट मास है, रिस्ट इनर्जी एक्स्रा इनर्जी आ गई तो घ्ली difference of energy है एक तरह से वही kinetic energy होगे आ जाती है यह वाली बात है और M यहां पर relativistic mass होते हैं जो होती है M0 by root over 1 minus B square by C square यह वाली बात है यहां पर अब इससे आप Mb square निकाल सकते हैं B less than C पर कैसे देखें समझ यह बात को तो kinetic energy को मैं लिख रहूँगा यहां पर यह वाली value यहां प्लेस कीजिए मैं extra information दे रहा हूं M0 c square by root over 1 minus B square by C square minus M0 c square अब M0 c square को बाहर ले लिजिए इसको मैं लिख सकता हूं 1 minus B square by C square raised to the power minus 1 by 2 minus 1 समझ यह बात को M0 c square M0 c square को मैंने बाहर ले लिया 1 upon 1 minus B square by C square को मैं लिख लिख दिया 1 minus B square by C square raised to minus 1 ऐसे मैं लिख सकता हूं इसको अब binomial approximation है V lessly यहां पर नहीं कर सकते है but conditionally दी बोल दिया जिए V lessly than C है तो 1 minus V square by C square raised to the power minus 1 by 2 is approximately 1 plus 1 by 2 V square by C square by normal approximation के carding अब यह value यहां place करेंगे V less than C पर तो 1 1 cancel out हो जाएगा और C square C square से cancel out हो जाएगा तो half M0 V square आ जाएगा समझे बात को यह वाली value अब यहां place किजिए और V less than C के information approximation के साफ से तो kinetik nare k will come out M0 C square और यह value यहां place करेंगे तो 1 plus 1 by 2 V square by C square minus 1 1 1 क्या हो गया cancel out right 1 1 क्या हो गया यहां पर cancel out C square C square cancel out हो गया इसकी यहां पर आपकी scope पे नहीं है कि मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि काइनेटिक इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक इनर्जी 10.12 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है तब आप calculate कर लीजे पता जाएगा speed greater than velocity of light इनर्जी के वेल्यू कहेंगे तो पूरी आइंस्टैन साहब ने जो बात करी है कि कोई particles की velocity greater than velocity अप्लाइए तो मैंने गलत प्रूब कर दिया गलत वो नहीं है गलत है काइनेटिक इनर्जी का बताया इसके अंदर अला कि यह scope के बाहर है बट physics है concepts है आप समझेए गेन कीजिए अपने physical concepts को और limitation समझेए कि कहां पर हाप में इसकोई valid है कहां पर नहीं है वही राइट तो इस तरीके से आप लेक्चर को लाइक कीजिए नहीं किया भी तक तो अच्छे अच्छे कमेंट्स लिखिए लोगों को हमारी चैनल के बारे में बताईए बढ़ते हैं आगे और कुछ हाट को उनके पर डिस्क्स करते हैं झाल पर बारे में पर रफची बारे में पर दो प्रवेब को उनके बारे में बढ़ हैं इसमें काफी कुछ आपके लिए है अप्धिया करने के लिए आपके बढ़ाई को सपोर्ट करने के लिए जिसका आप डेफिनिटी यूज कीजिये जैसे देखें, IIT, JEE, Mains and Advanced Physics का आप देख रहे हैं, फिर इसके बाद आप देख सकते हैं, Math का Chemistry, Video Lecture, How to Prepare JEE, JEE के लिए, इसके बाद आप देख रहे हैं, यह JEE में एडवांस के लिए सौट कर दिये गए हैं, फिर JEE में एडवांस के लिए Quadrant Equation है, then Math का Definite Integration है, भहुत सारे lectures जो आप के लिए बनाए गए हैं, NETA PMT, जो प्रिपरिशन दी कोई कर रहा है, तो उसका भी उमने वीडियो लेक्टर काई सारी बना रखा है, तो उसको आप देख सकते हैं, फिर Class 12 के लिए, Math, Physics, Chemistry बगरा के लिए, जो है, How to Prepare for CBC, यह सारा कुछ है, Matrice का Chapter है, यह सब आप देखे, Determinant देखे, कई सारी Chapters हैं, इसी तरह से Class 12 का इक अलग section बना हुआ है, जिसमें different chapters हैं, हर subject के, आप देख सकते हैं, फिर Class 11 जो देखे, Class 11 का आप देख सकते हैं, differentiation, physics, kinematics, बगरा, बहुत कुछ यहां पर आपको मिलेगा, फिर Class 10 का है, Cat MBA Preparation के लिए भी है, इस तर आपको मिल जाएंगे, जो कि आपके पढ़ाई के लिए support कर सकता है, तो definitely आप इसका यूज कीजिए, राइट, दूसरों को बताएए इस चैनल के वारे में, ताकि वो भी उसका benefit ले सकें, राइट, okay, thank you and thank you very much, मिलते हैं,